हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? मेरा ख्याल से आप लोग अच्छे ही हैं। तो आज मैं आप लोग को जो बचा हुआ था presentperfecttense का इंटरोगेटिव सेंटेंस, मतलब आपका प्रश्नवाचक वाक्य, उसी के बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूं, आप लोग को सिखाने वाला हूं। तो आइए सीखते हैं। ओके, देखिए interrogative sentence of presentperfecttense। आप लोग पहले ही जान चुके हैं, सीख चुके हैं कि सब्जेक्ट अकेला होने से हैज होता है और सब्जेक्ट एक से ज्यादा होने से और आई होने से, यू होने से हैव होता है। तो देखिए ये अभी हुआ आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। तो इसमें क्या होता है, सब्जेक्ट जब आपका अकेला होता है तो ये हैज आके पहले बैठ जाता है अकेला होने से, और सब्जेक्ट जब आपका एक से ज्यादा होता है, यू होता है और आई होता है, तो पहले आपका हैव बैठता है। देखिए ध्यान दीजिएगा, तो एक से ज्यादा होने से मतलब दो, यू और आई होने से पहले हैव होता है, उसका बाद आपका वर्ब का पी मतलब पास्ट स्पेशल फॉर्म मतलब तीसरा फॉर्म, उसका बाद ऑब्जेक्ट, उसका बाद आपका इंट्रोगेटिव साइंस मतलब प्रश्नवाचक आपका चिन्ह। यही हुआ आपका फ्रेम या वीपी। ओके, आइए सीखते हैं। देखिए तो राम क्या किताब पढ़ चुका है, तो सब्जेक्ट है राम, तो पहले आपका सब्जेक्ट अकेला है इसलिए पहले हैज हुआ, उसका बाद सब्जेक्ट आया राम, जाना, अब पढ़ना, पढ़ना अंग्रेजी read, past special form read, read भी बोल सकते हैं, रीड भी बोल सकते हैं, एक ही बात हुआ। तो रीड, तो has Ram read the book, तो has Ram read the book मतलब राम क्या किताब पढ़ चुका है। ओके, चिड़िया क्या आसमान में उड़ चुकी है, तो चिड़िया हुआ आपका सब्जेक्ट मतलब अकेली है। तो देखिए पहले क्या होगा, हैज, हैज चिड़िया अंग्रेजी bird, the bird, B bird. अभी उड़ना आपका अंग्रेजी फ्लाई, पास्ट स्पेशल फॉर्म, तीसरा फॉर्म फ्लोन, फ्लोन। तो has bird, has the bird flown कहां, इन द स्काई।
तो has the bird flown in the sky, समझ गए? तो सब्जेक्ट अकेला होने से पहले हैज होता है, उसका बाद सब्जेक्ट, उसका बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म मतलब पीपी फॉर्म मतलब पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, उसका बाद ऑब्जेक्ट इन द स्काई। तो समझ गए? ओके। पिताजी क्या चाय पी चुका है? पिताजी क्या चाय पी चुका है? देखिए पिताजी अकेला है इसीलिए पहले हैज हुआ, हैज फादर, पीना drink, past form drank, past participle form drunk, तीसरा फॉर्म हुआ ड्रंक। तो हैज फादर ड्रंक क्या टी, तो हैज फादर ड्रंक टी, पिताजी क्या चाय पी चुका है? समझ गए? ओके। तो सब्जेक्ट अकेला होने से पहले हैज होता है। ओके। लड़का सब क्या स्कूल जा चुका है? मतलब आप एक से ज्यादा हुआ लड़का सब, दो भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है या सौ भी हो सकता है। तो लड़का सब, तो जानते हैं सब्जेक्ट एक से ज्यादा होने से हैव होता है, तो पहले हैव होगा। द बॉयज, जाना अंग्रेजी go, past form went, past partial form मतलब तीसरा फॉर्म गन। तो have the boys gone to the school, लड़का लोग क्या या लड़का सब क्या स्कूल जा चुका है? ओके। तुम क्या खत लिख चुके हो? देखिए मतलब सब्जेक्ट यू, यू होने से भी आप लोग जानते हैं जो पहले हैव होता है, तो हैव सब्जेक्ट हुआ यू, तो हैव यू। अभी लिखना अंग्रेजी write, past form wrote, past participle form written, तो हैव यू रिटन, तो देखिए, have you written the letter, तुम क्या खत लिख चुके हो, देख लीजिए। ओके, तो यू होने से भी हैव होता है। तो मैं क्या तुम्हारे लिए इंतजार कर चुका हूं, देखिए सेंटेंस क्या है, मैं क्या तुम्हारे लिए इंतजार कर चुका हूं, तो सब्जेक्ट है आई, तो आई होने से भी आपका हैव होगा पहले, have I, wait मतलब इंतजार करना, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म वेटेड, तो हैव आई वेटेड किसका लिए, तुम्हारे लिए, फॉर यू, तो have I waited for you, देख लीजिए। तो मैं क्या तुम्हारे लिए इंतजार कर चुका हूं, तो आपका आई होने से भी हैव होता है। तो समझ गए, ये हुआ आपका presentperfecttense का interrogative sentence. VP number 3 आपका देख लीजिए, सब्जेक्ट अकेला होने से हैज होता है पहले, सब्जेक्ट एक से ज्यादा होने से, यू होने से, आई होने से पहले हैव होता है, उसका बाद वर्ब का पीपी मतलब तीसरा फॉर्म, उसका बाद ऑब्जेक्ट। तो समझ गए, ये हुआ आपका interrogative sentence of presentperfecttense. जाने का पहले आप लोग को इतना ही बोलना चाहता हूं, यदि मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो मेरा चैनल में नए हैं और जो अब तक भी मेरा, अ, मतलब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सबको मैं इतना ही कहना चाहता हूं, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मन लगा के सीखिए अंग्रेजी। ओके, आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.